Hello, good morning students. Today we are going to a new chapter respiratory system. आज हमारा नया चैप्टर शुरू होएगा जिसका नाम है रिस्पायरेटरी सिस्टम। ठीक है जी, बट हम फर्स्ट पेज करेंगे आज, सिर्फ थोड़ा सा आपको इंट्रोड्यूस करवा रही हूँ मैं, बाकी हम कल वाली वीडियो में करेंगे। इसमें क्या है कि फलक फेल इल, फलक क्या है, बीमार है, and went to a doctor, वो डॉक्टर के पास जाती है। The doctor asked her to breathe in and breathe out. Doctor उससे कहता है कि बेटे सांस लो और सांस छोड़ो, वाइल यूजिंग ए स्टेथोस्कोप, और वो स्टेथोस्कोप का यूज़ करता है, जैसे चेक करते होते हैं ना। आई थिंक आप लोगों को सबको पता है ये प्रोसेस, क्योंकि कोई ना कोई बीमार होता ही है। ऐसे तो है नहीं कि हमेशा आप ठीक रहते हो, कभी ना कभी तो बीमार होते हो, डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, डॉक्टर आपके चेस्ट के पास क्या लगाता है, स्टेथोस्कोप लगाता है और आपको कहता है कि बेटे सांस खींचो सांस छोड़ो, ऐसे बोलता है ना, सेम वही प्रोसीजर है। फिर वो क्या होता है कि you would have also experienced a similar experience when fell ill. आप लोग पहले से ही इससे क्या है, अनुभव से वंचित है, क्योंकि आपको पता है कि आपने ये चीज़ें देखी हुई है। ठीक है, आगे क्या है, what do you mean by the breathing in and breathing out. क्या मतलब होता है ब्रीथिंग इन और ब्रीथिंग आउट का? नॉर्मल में आप हिंदी में बोल देते हो कि सांस को छोड़ना और सांस को लेना, बट इंग्लिश में क्या बोला गया science लैंग्वेज में, when we breathe in air, यानी ब्रीथ इन, हवा को अंदर खींचना क्या कहलाता है, इट इज कॉल्ड इनहेलिंग। क्या कहलाता है, it is called inhaling. When we breathe out air it is called exhaling, यानी क्या कहलाता है, exhaling. We breathe all day, breathing जो है all day and all night, दिन और रात में क्या है, even when we are sleeping, चाहे हम सो रहे हैं, जाग रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं, हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं। फिर व्हाट इज ब्रीथिंग, ब्रीथिंग क्या होता है, breathing is the process of dash and dash. Breathing अभी आपने पढ़ा ना ऊपर, इनहेलिंग एंड एक्सहेलिंग। ठीक है, आज हम इस वीडियो में इतना ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आगे चैप्टर शुरू करेंगे।